प्यारे दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपकी अपनी YouTube channel RNS education news में। तो दोस्तों, इस वीडियो में CHO भर्ती के रिगार्डिंग जो Rajasthan CHO भर्ती अठहत्तर सौ दस पदों के लिए 16 जनवरी को रिजल्ट आया था, 26 फरवरी को प्रोविजनल कट ऑफ जारी की गई थी कोर्ट के निर्णय के बाद। और दोस्तों, कल जो आपका कास्ट प्रमाण पत्र या अन्य कारणों से जो भी कैंडिडेट्स थे उनके लिए ग्रीवेंस यानी कि आपत्ति दर्ज कराने का यहाँ पर मौका विभाग ने दिया है। अब दोस्तों, कल का वीडियो मैंने अपलोड कर दिया था Facebook पेज पे, हमारे जो यूट्यूब चैनल पे, सब जगह पर वो वीडियो मैंने अपलोड कर दिया था। तो दोनों ही जगह पे कमिटमेंट जो आए हैं आप लोगों के जो कमेंट्स थे, कुछ आप लोगों के डाउट्स थे, वो भी क्लियर इस वीडियो में मैं करने वाला हूँ। तो सबसे पहले दोस्तों, ये जो लिस्ट है चौदह पेज का है, तमाम तरीके की जानकारी इसमें दी गई है, आप लोगों ने देख लिया होंगे, बहुतों के रोल नंबर भी इसमें होंगे, कईयों के नहीं होंगे। तो सबसे पहली बात तो जो आपत्ति है, जो आपत्ति है यानी कि ग्रीवेंस जो है, आपत्ति किन किन को लगानी है, सबसे पहली बात तो ये सवाल है मेन। तो इसमें जो ये चौदह पेज की पीडीएफ है, ये यानी कि ये जो रोल नंबर है, जो कल ये लिस्ट जारी हुई, इसमें जिसके रोल नंबर हैं, आपत्ति उन्हीं लोगों को लगानी है, इसके अलावा किसी भी लोगों को आपत्ति लगाने की कोई आवश्यकता ज़रूरत नहीं है। ठीक है, जिनके इस लिस्ट में रोल नंबर हैं उन्हीं को आपत्ति लगानी है, उन्हीं को अपना प्रमाण देना है, इसके अलावा अन्य कैंडिडेट्स को आपत्तियां नहीं लगानी है। क्लियर कट बात ये है। दूसरा आप लोगों का सवाल ये है कि साहब हमने हमारा उस टाइम पे सस्पेंडेड नहीं किया था, लेकिन अब कर दिया, अब इसमें नाम है, क्या करें। तो देखिए दोस्तों, इसमें जो समस्या हुई है, जो आपकी है, ये जो लिस्ट है चौदह पेज की, इसमें सबसे ज़्यादा जो अभ्यर्थी हैं कास्ट वाले हैं, ठीक है, कास्ट सर्टिफिकेट वाले हैं, और विशेषतः ओबीसी के हैं, जिनके पास या तो पुराना सर्टिफिकेट था एक साल या एक साल से अधिक, या इसमें तो तीन साल तक का इन्होंने एफिडेविट के साथ दे रखा था, वो कैंडिडेट हैं, ठीक है, उनका है कास्ट सर्टिफिकेट की वजह से उनको ओबीसी एनसीएल का नहीं होने की वजह से उनको जनरल में मान लिया। अब आपको अगर आपका पुराना था, क्रीमी लेयर का था, तो अब आपको ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर का सर्टिफिकेट यहाँ पर वहाँ पर अपलोड करना होगा, ठीक है। दूसरी बात ये हो गई कास्ट सर्टिफिकेट। अब एक और यहाँ पे चीज़ आती है दोस्तों, ईडब्ल्यूएस का। ईडब्ल्यूएस का जो इश्यू हुआ है, ये ईडब्ल्यूएस का जो इश्यू हुआ है दोस्तों, वो ईडब्ल्यूएस का ये है, मैं बता दूं किस तरीके से विभाग यहाँ पे काम करता है। एक तरीके से बहुत ही गलत यहाँ पर चिकित्सा विभाग भी कर रहा है, आप माने या ना माने। ईडब्ल्यूएस में ऐसे कैंडिडेट्स थे जिन्होंने फॉर्म अप्लाई करा था, उस टाइम पे उनके पास ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट नहीं था और उन्होंने बाद में बनवा लिया, और वेरिफिकेशन जब कराने गए तो उनको सही मान लिया गया और अब इस लिस्ट में नाम भी है, तो उनके लिए क्या करना चाहिए। तो दोस्तों इसके लिए देखिए, आप ईडब्ल्यूएस का आपके पास था लेकिन फिर भी इन्होंने आपको नहीं माना और ईडब्ल्यूएस की कैटेगरी से बाहर कर दिया। इसमें एक और नियम इन्होंने लगाया था जो अमूमन हमने आज तक की भर्तियों में नहीं देखा। इन्होंने जो सर्टिफिकेट था, यानी कि सॉरी छब्बीस नौ बीस, यानी कि जो लास्ट डेट वगैरह थी फॉर्म की, इससे पहले का ही बना हुआ होना चाहिए, कहीं का भी तुक नहीं है, ठीक है। इसके बाद के जिस जितने भी सर्टिफिकेट थे, चाहे ओबीसी के हों चाहे ईडब्ल्यूएस के हों, इन सबको इन्होंने सस्पेंडेड या ये जो लिस्ट जारी करी इनमें शामिल कर दिया। ये बिल्कुल सरासर गलत बात है विभाग की, ऐसा कहीं पे भी अमूमन नहीं होता। कैटेगरी दर्शाने का मतलब ये होता है जिस दिन आपका वेरिफिकेशन हो वो संबंधित कैटेगरी का प्रमाण या प्रमाण पत्र आपके पास होना चाहिए। लेकिन यहाँ पर विभाग ने ये भी बड़ी मिस्टेक की, जिन बच्चों ने पहले फॉर्म ईडब्ल्यूएस से भर दिया, बाद में सर्टिफिकेट उन्होंने नवंबर में बनवाया, किसी ने दिसंबर ने, किसी में जनवरी ने बनवाया, उन लोगों को ये ईडब्ल्यूएस से बाहर कर दिया। कतई ये न्याय संगत नहीं है। इस पर आप अगर जाना चाहे तो कोई कोर्ट जाके एक मिनट लगेगी, अपने आप हक ले आएगा। तो इस तरीके को विभाग को भी नहीं करना चाहिए था ईडब्ल्यूएस के मामले में, ठीक है। अब दोस्तों कुछ कैंडिडेट पीएच कैटेगरी से बाहर किए गए हैं। वो पीएच कैंडिडेट, उनका पीएच का मैं जहाँ तक है सही मानता हूँ, क्योंकि दोस्तों वन लेग यानी कि एक पैर से विकलांग अभ्यर्थी को ही राजस्थान की नर्सिंग भर्तियों में लिया जाता है, ठीक है। पिछली भर्ती नर्सिंग भर्ती 2018 में, नर्सिंग भर्ती 2018 में भी रिट लगी थी इसमें कि हमें भाई दो पैर से हैं, हाथ से हैं, नाक से हैं, आँख से हैं, कान से हैं, जो भी जिसी भी तरीके की डिसेबिलिटी है उससे हैं। तो उसमें भी यहाँ पर राजस्थान हाई कोर्ट में याचिका लगी थी, उस पर भी कुछ नहीं हुआ। उस पर यही हुआ कि लास्ट में वन लैग वालों को लिया गया, ठीक है। तो जो ई डब्ल्यू ये पी एच कैटेगरी के कैंडिडेट हैं, अगर एक पैर के अलावा आप में अगर विभिन्न प्रकार की डिसेबिलिटी थी, चाहे वो किसी भी प्रकार की रही हो, उनको बाहर कर दिया तो आपके शायद कोई ऑप्शन नहीं होगा। पी एच कैंडिडेट वन लाख को ये लेंगे, चाहे आप कोर्ट कचहरी जाएँ तो वहाँ पर भी वन लाख को ये लेंगे, ठीक है। तो पी एच का ये आपने क्लियर कर दिया। आउट फ्रॉम डाइवोर्सी कैटेगरी, ये देखिए तलाकशुदा जो कैटेगरी है, अब इसमें क्या हुआ है इसकी भी मैं बता देता हूं आप लोगों को। इसमें क्या हुआ, जैसे मान लो कोई भी आप रोल नंबर ले लीजिए, किसी भी अभ्यर्थी को ले लीजिए, इसमें से इनके पास क्या था कि मान लीजिए किसी अभ्यर्थी का, महिला अभ्यर्थी का कोर्ट में मैटर चल रहा था तलाक का, और वो फाइनल नहीं हुआ था, ठीक है, फाइनल नहीं हुआ था, और इन्होंने डाइवोर्स कैटेगरी से फॉर्म भर दिया और वेरिफिकेशन में भी, वेरिफिकेशन तक भी आपका वो डाइवोर्स आपका नहीं हुआ था या किसी का हो गया था, तो ऐसा नहीं होता है। जिस पर्टिकुलर डेट को आप फॉर्म भर रहे हो उस दिन वो कैटेगरी यानी कि डाइवोर्स का सर्टिफिकेट आप लोगों के पास होना चाहिए था। तो डाइवोर्स को बाहर करने का रीज़न ये रहा है, ठीक है। यानी कि जिनके पास तलाक की डिग्री नहीं थी, सर्टिफिकेट नहीं था, उन्होंने फॉर्म भरा, वेरिफिकेशन में नहीं जमा कराया, तो अब यहाँ पर डाइवोर्स के भी लगभग यहाँ पर संभावना खत्म है, ठीक है। ये एक विवादित विषय है, कोर्ट कचहरी का विषय है, तो इस पर भी मैं कुछ कहना चाहूँगा। जो मैंने थी बात वो बता दी है डाइवोर्स का, कि डाइवोर्स में ये कारण रहा है। अगला है ई डब्ल्यू एस का मैंने बता दिया, ओ बी सी सर्टिफिकेट का बता दिया। एक्स सर्विसमैन कैटेगरी, वास्तव में ये एक्स सर्विसमैन थे ही नहीं, ठीक है, क्योंकि दोस्तों एक्स सर्विसमैन जो कैंडिडेट हैं, जो भी हैं, नेवी, एयरफोर्स और आर्मी से रिटायर्ड ऐसे आदमी जिन्होंने नर्सिंग कर रखी थी, ठीक है, और फिर उन्होंने फॉर्म करा। नर्सिंग भर्ती 2018 की अगर मैं बात करूं तो एक भी आवेदन उसमें नहीं थी एक्स सर्विसमैन की, वो सारी सीटें सारी कैटेगरियों को कन्वर्ट कर दी गई थी। इसमें भी यही हुआ। ये फॉर्म है, ये जो गलती से टिक हुए हैं, आपको लोगों को पता है कि फॉर्म जब भरे जा रहे थे साइट नहीं चल रही थी, किसी के दो बजे बेचारा बैठा रहा, कोई तीन बजे तक रात में, किसी की चली नहीं, तो ये गलती से ये फॉर्म टिक हुए, ठीक है। तो ई डब्ल्यू एस ये सॉरी एक्स सर्विसमैन का कोई भी नहीं होगा जहाँ तक मैं मानता हूँ, एक या दो अगर हो सकते हैं तो वो भी बहुत रेयर चांस है। तो ये जो है out from ex serviceman category, ex serviceman category से थे ही नहीं है, ठीक है, इनका बाय मिस्टेक यहाँ पे टिक हुआ था, ठीक है। आउट फ्रॉम स्पोर्ट्स कैटेगरी, ये स्पोर्ट्स कैटेगरी के हैं, ठीक है, यानी कि स्पोर्ट्स से फॉर्म भर दिया होगा और फिर स्पोर्ट्स का सर्टिफिकेट नहीं जमा कराया होगा, तो ये यहाँ पर रीजन हुआ है। या फिर स्पोर्ट्स वाले में ऐसा हो तो कई लोगों के पास एनसीसी का होता है, कईयों के पास योग का होता है, कईयों के पास सांस्कृतिक प्रोग्राम वगैरह को भी लगा देते हैं कि साहब अब मैं स्पोर्ट्स से हूँ, तो ये स्पोर्ट्स कैटेगरी से आउट करने का ये तरीका रहा है, ठीक है। अगर आप थे इस स्पोर्ट्स कैटेगरी से, इस रोल नंबर से आपके पास सर्टिफिकेट नहीं था, वेरिफिकेशन में नहीं जमा कराया, अब आप पेश कर सकती हैं, ठीक है। ये स्पोर्ट्स का हो गया। हर एक इशू को मैं बता देता हूँ। ये है मिसलेनियस प्रकार के विभिन्न प्रकार के इसमें जो त्रुटियां रही हैं वो हैं out from sports and E W S category, P H category, ये विभिन्न प्रकार के हैं। तो जिस भी कैटेगरी से आपको बाहर किया गया है उस कैटेगरी का प्रमाण आपके पास होना चाहिए, वो आपको आपत्तियों के माध्यम से लगाना है। नहीं लगाते हैं तो आपको जिस कैटेगरी में रखा है वो कैटेगरी आपकी रहेगी। अगर आपत्ति लगाने के बाद आपकी आपत्ति सही पाई जाती है कि भाई इसके साथ वाकई में गलत हुआ है, इसकी सर्टिफिकेट वाकई में सही है, तो आपको आपकी कैटेगरी में डाल दिया जाएगा, अन्यथा कोई भी यहाँ पर ऑप्शंस नहीं है। एक और था दोस्तों, not registered in RNC RBM as per one point para one point one seven of guideline पच्चीस एक दो हज़ार इक्कीस। अब देखिए दोस्तों, जो आरएनसी में कुछ कैंडिडेट ऐसे होते हैं अदर स्टेट में थे उस टाइम पे, मान लीजिए किसी यूपी CHO में काम करते हैं, एनएचएम में काम करते हैं, एमपी में करते हैं, बिहार गुजरात कहीं से भी आप ले लीजिए, तो इसमें साफ साफ लिखा था आरएनसी का मैटर 18 वाली नर्सिंग भर्ती में बहुत आया था, ठीक है। अब इसमें क्या होगा, छब्बीस नौ दो हज़ार बीस।
यानी कि फॉर्म की लास्ट डेट से पहले आपके पास आरएनसी का रजिस्ट्रेशन होना चाहिए। ये ऐसे कैंडिडेट हैं जिनके पास शायद आरएनसी का रजिस्ट्रेशन जो पर्टिकुलर डेट स्पेसिफाइड जो डेट थी उनकी उस डेट तक नहीं था। 26 नौ से पहले आपका आरएनसी होना चाहिए था। कुछ ऐसे कैंडिडेट थे फाइनल ईयर में थे, भर दिया फॉर्म, आरएनसी बनी नहीं, बनेगी भी कैसे क्योंकि फाइनल ईयर वहाँ पे चाहिए आपको रजिस्ट्रेशन करवाने के लिए। तो आरएनसी का मसला ये है। आरएनसी के मसले में एक और चीज़ थी, 26 नौ से पहले के बाद पहले तो होना ही होना चाहिए, या फिर 10 नवंबर 2020 को जब आपका एग्जाम था उस एग्जाम से पहले अगर आपने अप्लाई कर दिया था, क्या किसके लिए, रजिस्ट्रेशन के लिए आरएनसी जयपुर में अप्लाई कर दिया था 10 नवंबर से पहले, तो भी आपको मान लिया जाएगा ये संभवतः ऐसे कैंडिडेट हैं जिनका 26 नौ 2020 का है या फिर 10 नवंबर 2020 के बाद का रजिस्ट्रेशन है या फिर रजिस्ट्रेशन इनके पास है ही नहीं। ये आरएनसी का इश्यू यहाँ पे रहा है, ठीक है दोस्तों। और ये अदर्स रीजन है, ठीक है, not eligible both leg disability certificate सात सात दो हज़ार तीन चार दो दो हज़ार इक्कीस, ठीक है। ये अदर रीजन यहाँ पे दिए गए हैं। किसी का जो आपकी डिसेबिलिटी थी वो मोर देन चालीस परसेंट थी, यानी कि कम थी चालीस परसेंट, ठीक है, चालीस परसेंट से ज़्यादा कोई, चालीस या चालीस से ज़्यादा कोई पीएच माना जाता है। तो इनकी डिसेबिलिटी आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पे लिखी है कौन कौन सी डिसेबिलिटी थी इनसे, ठीक है। तो ये यहाँ पर हैं। आप अगर वन लाख के हैं तो आप यहाँ पर आपत्ति लगा सकते हैं, अदरवाइज आपके पास सारे रास्ते खुले हैं कोर्ट कचहरी के, आप जो जहाँ करना चाहें वो वहाँ पर ये अप्लाई आप, यहाँ पर आप लोग कर सकते हैं। तो ये दोस्तों ये देखिए ऐसे रोल नंबर हैं जिनका स्वयं को मूल निवासी राजस्थान का बताया था, तो इन कैंडिडेट्स का कुछ नहीं हो सकता भाई, ये एक तरीके से विवादित विषय है, ठीक है। ये भी जो अदर स्टेट के जो महिला अभ्यर्थी हैं या पुरुष अभ्यर्थी हैं, तो ये भी एक तरीके से विवादित विषय है। अन्य स्टेट की महिला अभ्यर्थी जो हैं, यानी कि जैसे आप भरतपुर के हैं या फिर झुंझुनू जो ये हरियाणा का जो बॉर्डर का एरिया है, या फिर इधर यूपी का बॉर्डर का एरिया है, फिर गुजरात का बॉर्डर एरिया है, फिर एमपी का बॉर्डर एरिया, यहाँ से हैं कुछ कैंडिडेट, उनकी शादी हो जाती है लड़कियों की राजस्थान में, वो निवासी रहती हैं हरियाणा की, पंजाब की या फिर यूपी की, और शादी इनकी राजस्थान में हो गई, तो वो क्या करते हैं कि फॉर्म अपनी उसी कैटेगरी से डाल देते हैं, यानी कि एससी में है तो एससी से डाल देते हैं, एसटी में एसटी से डाल देते हैं, ओबीसी में तो ओबीसी से डाल देते हैं। तो ऐसा दोस्तों अभी क्या है, ये जो अदर स्टेट का जो लड़कियां हैं इनको जनरल में ही काउंट किया जाता है, ठीक है। अभी तक इस मामले पे समाधान नहीं हुआ है, ठीक है। इसमें कोर्ट कचहरी के भी डिसीजंस हैं, सुप्रीम कोर्ट वगैरह का भी डिसीजन है इसमें, ठीक है, कि जो अदर स्टेट की महिला अभ्यर्थी है उसको रिजर्व कैटेगरी का लाभ यहाँ पर नहीं मिल सकता, उसको जनरल कैटेगरी में डाला जाएगा। तो ये जो अदर स्टेट की महिला अभ्यर्थी थी हैं, और जिनका ये रोल नंबर आए हैं वो भाई अपनी देखिए आप जो भी करना चाहें कर सकते हैं। मैंने रीज़न बता दिया, आज तक की कोई भर्तियों में इन्हें इस तरीके से शामिल नहीं किया गया है, ठीक है। अगर आपके पास राजस्थान का सर्टिफिकेट होगा तो आपको मान लिया जाएगा, नहीं होगा नहीं माना जाएगा। आज तक तो अमूमन हमने कहीं नहीं देखा, ऐसा कहीं पे भी नहीं मानते हैं। ये भी एक तरीके से विवादित विषय है, सरकार भी इस पर संज्ञान नहीं ले रही अभी तक। तो ये इस तरीके के थे। कुछ ऐसे कैंडिडेट हैं, ये रिट हैं, इतनी याचिकाएं लग चुकी हैं इसमें, ठीक है, इतनी याचिकाएं यहाँ पर लग चुकी हैं। और ये जो चौदह पेज की पीडीएफ यहाँ पे इन्होंने जारी की है, ये एक तरीके से याचिका लगाने का अंबारी होगा निश्चित तौर पर। इस पे भी जो कैंडिडेट्स है बिल्कुल कोर्ट का रुख जरूर करेंगे। तो ये जानकारी थी। जिनका रोल नंबर आया है वो सिर्फ उन्होंने आपत्ति लगानी है। आपत्ति कैसे लगानी है, ग्रीवेंस सेल पे जाना है, वहाँ पे आपत्ति लगानी है। आपत्ति किस व-, किसकी लगानी है वो सर्टिफिकेट, उसका प्रमाण आपको पोस्ट करना होगा, ठीक है। मैंने बता दिए सारी चीज़ें, सारा रीजन आपको स्पष्ट कर दिया, क्या-क्या कारण हो सकते हैं, और सारे के सारे कारण वेरीफाइड बताए हैं, कहीं से भी आप पता कर लीजिए, कोई टेंशन की बात नहीं है, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं आप लोगों के लिए। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ऑन कर लें। वीडियो लॉन्ग हो गया उसके लिए माफ़ी चाहूँगा, लेकिन जानकारी आप लोगों को देना बहुत ज़रूरी था। और आपत्ति चौदह मार्च तक इसमें लगनी है, चौदह मार्च तक आप लोग आपत्तियाँ लगा सकते हैं। आपत्ति लगाने के बाद अगर आपकी आपत्ति सही पाई जाती है, यानी कि आपका जेन्युइन रीजन था, वो सर्टिफिकेट आप लोग पेश करते हैं, तो आपकी कैटेगरी चेंज हो जाएगी। डरने की कोई, घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। और जिसका भाई रीजन आपत्ति तक भी सही नहीं होता, उसके पास सर्टिफिकेट ही नहीं है, तो वो फिर तो देखिए वो राम हवाले ही है, उसका फिर कुछ नहीं होगा, ठीक है। तो आपके पास जो भी आपके रीजन हैं, जिस रीजन से आपको अदर कैटेगरी में डाल दिया, उस कैटेगरी से बाहर कर दिया, तो वो चीज़ें आपको ग्रीवेंस में यानी कि आपत्तियों में दर्शानी हैं। तो ये जानकारी थी इस वीडियो में। वीडियो को लाइक करें। दूसरा वीडियो आपत्ति कैसे लगानी है वो भी मैं लेकर के आऊँगा। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, जय भारत। और सभी जो दोस्त हैं, सभी जो साथी लोग हैं, उन सभी को महाशिवरात्रि के पर्व की हार्दिक शुभकामनाएं। भगवान भोलेनाथ आप सभी का भला करें, आप सबको खुशियाँ दें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।